महारत इन इंग्लिश का सीरीज नंबर 113 है और यहाँ पर है रिलेटिव प्रोनाउन। अब यहाँ पर ये समझना है रिलेटिव प्रोनाउन, लेकिन रिलेटिव प्रोनाउन को समझने के पहले आप समझ लीजिए इंटेरोगेटिव प्रोनाउन, है ना। इंटेरोगेटिव प्रोनाउन क्या होता है और इसके इसके पहले या इन दोनों को अच्छे से समझने के लिए आपको पढ़ना होगा क्वेश्चन वर्ड। क्लियर है? क्वेश्चन वर्ड। अब एक चीज़ आप देखे होंगे क्वेश्चन वर्ड, क्वेश्चन वर्ड जब आप पढ़ रहे थे तो जैसे क्वेश्चन वर्ड what means क्या होता है, है ना, लेकिन what means जो भी होता है। जैसे when means क्या होता है, कब होता है, लेकिन when means और क्या होता है, जब भी होता है।
कब? Yes sir.
ठीक। Who means होता है कौन, who means क्या होता है, कौन, और who means होता है जो भी होता है या किसने, जिसने भी होता है।
कौन? किसने?
इस तरह से ईटीसी, मतलब ये तो दिमाग में होगा ही, इसे बताया भी गया था। I hope ये क्लियर है कि नहीं। अब यहाँ पर क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन इंटेरोगेटिव प्रोनाउन दोनों में यही सब रहता है, यानी कि दोनों में वाट रहेगा, लेकिन अंतर यही है इंटेरोगे इंटेरोगेटिव प्रोनाउन में यहाँ का का सेंस देगा, यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड का का सेंस देगा, है ना, इंटेरोगेटिव प्रोनाउन में। रिलेटिव प्रोनाउन में हाँ क्वेश्चन वर्ड जा का सेंस देगा।
जा का सेंस।
एक समझ में आया? इंटेरोगेटिव प्रोनाउन में ये क्वेश्चंस के लिए यूज किया जाएगा, है ना, क्वेश्चंस के लिए यूज किया जाएगा, यानी कि एज अ क्वेश्चन वर्ड की तरह काम करेगा। यहाँ पर एक क्वेश्चंस के लिए यानी कि क्वेश्चन वर्ड की तरह काम करेगा, लेकिन रिलेटिव प्रोनाउन में ये एक रिलेशन वर्ड की तरह काम करेगा, रिलेशन बताएगा। क्लियर है? इंटेरोगेटिव प्रोनाउन में यही क्वेश्चन वर्ड है ना, जो कि जा का सेंस देता है, ये किसकी तरह काम करेगा, एक तरह से रिलेशन शोइंग वर्ड की तरह, है ना, रिलेशन एक्सप्रेसिंग या relation showing, relation showing word की तरह। यहाँ क्वेश्चन शोइंग वर्ड और यहाँ पर रिलेशन वर्ड की तरह काम करेगा। अंतर समझ में आ रहा है? अब जैसे देखिए यहाँ इंटेरोगेटिव प्रोनाउन में आपका आता है हु, ठीक, डब्ल्यू एच ओ, हु आता है, ठीक है। इसमें आता है आपका whom, W H O M, who subjective case, whom objective case. इसमें आता है आपका हुज, हुज, ठीक, किसका, किसकी, किसके, विच आता है आपका, Which, W H I C H और वाट आता है। जनरली इतने वर्ड आते हैं एंड सो ऑन it कर दे रहे। क्लियर है? अब यहाँ पर ये तो आता है, क्लियर है, लेकिन बात करें अगर इसमें क्या क्या आता है, है ना, इसमें आपका रिलेटिव प्रोनाउन में तो यही सारा रिलेटिव प्रोनाउन में भी आता है, यानी कि रिलेटिव प्रोनाउन में सेम ही इन्हीं सबको रख दो। जैसे आपका आता है हु आता है, है ना, विच आता है, हु विच, ठीक, वाट या जो है हुम, है ना, वाट हुम, ये सारा हुज, ठीक है। लेकिन इसके साथ में चूंकि यहाँ रिलेशन शो करना है तो जरूरी नहीं क्वेश्चन वर्ड ही आएगा, ये तो मैंने एक डिफरेंस में बताया। इसके साथ में डेट आता है, ये रिलेशन बताता है, क्लियर है। और, और जो है आपका एज भी आता है इसी में, बट भी आता है, ईटीसी और भी है। एक तो क्वेश्चन वर्ड तो रहते ही हैं और प्लस में कुछ वर्ड और रहते हैं इसमें, और इसमें क्वेश्चन वर्ड ही रहेगा जो कि का का सेंस देगा, लेकिन यहाँ क्वेश्चन वर्ड जो कि जा का, एक्चुअल में यहाँ क्वेश्चन वर्ड होता है लेकिन वो क्वेश्चन वर्ड का काम नहीं करता है। अब ये थोड़ा सा कम समझ में आया होगा, एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा। देखो अभी इतना समझो, रिलेटिव प्रोनाउन, इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। तो रिलेटिव प्रोनाउन में क्वेश्चन वर्ड रहेगा लेकिन जो जा का सेंस देगा, है ना, और इसके साथ में कुछ वर्ड और आते हैं जो कि, अ, रिलेशन शोइंग वर्ड होंगे। इसमें जैसे who, which, what, whom, whose, that, as, but and so on. Clear है। यहाँ पर इंटेरोगेटिव प्रोनाउन में क्वेश्चन वर्ड आएगा लेकिन वो क्वेश्चन वर्ड एक्चुअल में क्वेश्चन वर्ड का काम करेगा, मीन का का सेंस देगा, है ना। इसमें आता है who, whom, whose, which, what. Clear है, ये आता है। अब यहाँ एग्जाम्पल देखिए। अच्छा, प्रोनाउन का मतलब क्या हुआ, ये चीज हमेशा माइंड में रहना चाहिए। प्रोनाउन का मतलब क्या, नाउन के प्लेस पर यूज होने वाला वर्ड, ऐसे सीधा। प्रोनाउन का मतलब होगा, यहाँ पर मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि ये चीज दिमाग में रहना चाहिए। प्रोनाउन मीन्स यही तो हुआ कि नाउन के प्लेस पर, है ना, नाउन के प्लेस पर using word, using word, noun के प्लेस पर जो वर्ड यूज किया जाता है और वो नाउन का काम करता है उसी को कहते हैं प्रोनाउन कहते हैं। अब जैसे ध्यान से समझो, मैं समझाना चाहूंगा। जैसे मैं कहूं Ram, Ram ate the food, Ram ate the food, Ram ने खाना खाया। ध्यान से समझो, राम ने क्या किया?
खाना।
खाना खाया। तो यहाँ पर राम है नाउन, राम क्या है?
Noun.
नाउन है। क्लियर है? क्या खाया? खाना। तो ये है आपका ऑब्जेक्ट है, जो वाट या हुम का रिप्लाई होता है ऑब्जेक्ट है, है ना। और ये आपका एक्शन वर्ब है। क्लियर है? खैर अभी हमें फोकस करना है किस पर? नाउन पर, क्योंकि नाउन के जगह पर यूज होने वाला वर्ड प्रोनाउन होता है। तो राम नाउन है, इतना क्लियर है ना। लेकिन अगर यहाँ पर मैं यूज करूँ who ate the food, who ate the Food, किसने खाना खाया, है ना।
Food.
अब देखिए राम के जगह मैंने क्या यूज कर दिया?
Pronoun.
प्रोनाउन नहीं यूज किया, अभी तो W H O question word use किया।
Question word.
अभी देखना है किसकी तरह ये काम करेगा, है ना।
Yes sir.
किसने खाना खाया, यानी कि हम नाउन को फाइंड आउट करने के लिए ही तो क्वेश्चन कर रहे हैं।
Yes sir.
जैसे राम ने खाना खाया, मान लो मुझे नहीं पता है, मैं पूछ रहा हूँ किसने खाना खाया, मतलब कौन से नाउन ने खाना खाया। हो सकता है मैंने भी खाना खाया हो, आई एट द फूड, है ना।
Yes
लेकिन ये हु एक्चुअल में किसको इंडिकेट कर रहा है? Who सब्जेक्ट के जगह यूज हुआ है, यानी कि राम के जगह यूज हुआ है, या इस तरह से यहाँ कोई भी हो सकता है सब्जेक्ट, उसकी जगह यूज हुआ है। तो हु क्वेश्चन वर्ड तो है, बिल्कुल है क्वेश्चन वर्ड, है ना। क्वेश्चन वर्ड भाई का का सेंस भी दे रहा है, है ना। और दूसरा नंबर, अ, क्वेश्चन वर्ड है, यहाँ पर एज अ सब्जेक्ट यूज हुआ है। यहाँ पर किसकी तरह यूज हुआ है?
Subject.
सब्जेक्ट की तरह यूज हुआ है, क्योंकि हु का यूज सब्जेक्ट को फाइंड आउट करने के लिए, भाई किसने खाना खाया, तो मैं एक्चुअल में किसको मैं फाइंड आउट करना चाह रहा हूँ?
Ram.
सब्जेक्ट को, काम करने वाले को पता करना चाह रहा हूँ, ठीक है।
Yes sir.
तो हु क्वेश्चन वर्ड है, का, का, का का सेंस दे रहा है, सब्जेक्ट फाइंड आउट करने के लिए यूज हो रहा है, और ये किसकी तरह यहाँ काम कर रहा है? प्रोनाउन की तरह काम कर रहा है। तो हु क्या हुआ आपका?
Pronoun.
प्रोनाउन हुआ। अब प्रोनाउन में जैसे मैं पूछूँ, प्रोनाउन में कैसा प्रोनाउन है, कौन सा प्रोनाउन है, बोलो। तो प्रोनाउन में चूँकि ये प्रोनाउन क्वेश्चंस के लिए यूज हो रहा है, तो एक ऐसा प्रोनाउन है,
Interrogative
Interrogative.
इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है, है ना, इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है।
pronoun. Pronoun.
अब बताओ ये समझ में आया कि नहीं इतना?
आया।
तो इस तरह से इसका यूज किया जाएगा, ठीक। जैसे अब देखो, जैसे मैं कहूँ चलो अभी एक एग्जाम्पल से पहले समझते हैं। ये है आपका इंटेरोगेटिव प्रोनाउन, ये है आपका इंटेरोगेटिव प्रोनाउन, ठीक है।
Interrogative pronoun.
अब जैसे देखो, I know that person, ध्यान से समझो, I know मैं जानता हूं, डैट पर्सन उस इंसान को जानता हूं, I know that person मैं उस इंसान को जानता हूं, ठीक, जिसने मेरा पर्स चुराया है, जिसने मेरा पर्स चुराया है, ठीक है।
No. Yes sir. Purse चुराया है।
तो देखो अब यहां पर who has stolen, who has stolen my purse.
My purse. Purse.
मैं दो एग्जाम्पल लिखूंगा, दो एग्जाम्पल से तो कवर हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। Who has stolen my purse, एक मैंने ये लिख दिया और एक मैं और लिख रहा हूं I know, है ना, I know that person, मैं उस इंसान को जानता हूं, मैं उस इंसान को जानता हूं जिसको मैंने मारा है।
No. जानता हूँ।
अंतर समझ में आ रहा है? एक में मैंने क्या बोला, जिसने मेरा पर्स चुराया है, और दूसरे में मैंने क्या बोला, जिसको मैंने मारा है, है ना।
जिसको मैंने Yes sir.
तो whom I have beaten, whom I have beaten. अब अंतर समझो ध्यान से, जैसे देखो I know that person, मैं उस इंसान को जानता हूं, ठीक है, जिसने मेरा पर्स चुराया है। तो देखो जिसने मेरा पर्स चुराया है, यहां पर हु का यूज हुआ है, है ना, हु जा का सेंस दे रहा है, लेकिन मैं उस इंसान को जानता हूं जिसको मैंने मारा है।
Yes sir.
मैं किसको जानता हूं?
उस इंसान को।
उस इंसान को। तो जो क्या, किसे, किसको का आंसर होता है वो क्या होता है? ऑब्जेक्ट होता है। ये ऑब्जेक्ट है कि नहीं, है ना, जिसको मैंने मारा है।
यस सर। है।
अब यहां पर मैं उस इंसान को मारने की बात कर रहा हूं, यानी कि यहां पर हु का यूज, मैं उस इंसान को जानता हूं जिसने मेरा पर्स चुराया है, यानी कि यहां पर हु जो है एक तरह से सब्जेक्ट को फाइंड आउट करने के लिए यूज हुआ, लेकिन यहां जिसको मैंने मारा है मतलब ऑब्जेक्ट को मैंने मारा। अब थोड़ा सा यहां कंफ्यूजन होगा लेकिन यहाँ से ये बताना चाह रहा हूँ कि हुम का यूज किया जाता है ऑब्जेक्ट को फाइंड आउट करने के लिए। यहाँ पर सीधा देखो, मैं उस इंसान को जानता हूँ, है ना, जिसको मैंने मारा है, मतलब मैं यहाँ किस पर फोकस कर रहा हूँ, ऑब्जेक्ट पर फोकस कर रहा हूँ। उस इंसान को मैंने जब ऑब्जेक्ट के जगह पर किसी को यूज करना हो तो हु का नहीं बल्कि हुम का यूज करोगे। और यहाँ पर मैं उस इंसान को जानता हूँ जिसने मेरा पर्स चुराया, तो किसने मेरा पर्स चुराया है, उसने। तो किसने या जिसने, हु यानी कि एक सब्जेक्टिव केस में है। ये दोनों के दोनों प्रोनाउन हैं। अब क्यों हैं, चलो अभी हटाओ ये हु और हुम का यूज कहाँ होगा। वैसे अभी ऐसे रफली समझो, हु का यूज सब्जेक्ट के तरह और हुम का यूज ऑब्जेक्ट की तरह, लेकिन अभी उसको हटाओ कुछ देर। हु यहाँ प्रोनाउन की तरह काम कर रहा है कि नहीं,
कर रहा
है ना। तो प्रोनाउन में कैसा प्रोनाउन, रिलेटिव प्रोनाउन, चूंकि रिलेशन बता रहा है। यहाँ भी ये दोनों प्रोनाउन एक रिलेटिव प्रोनाउन की तरह काम कर रहे हैं। क्लियर है, इतना समझे। अब जैसे मैं यहाँ का एक एग्जांपल लेता हूँ, ठीक है, जैसे मैं कहूँ वो पेन जिसे मेरे पिता ने दिया था, है ना, उसे बहुत अच्छा, वो बहुत अच्छी चलती है, है ना। वो पेन जिसे मेरे पिता ने दिया था वो बहुत अच्छी चलती है। या ऐसे मैं कहूँ ये वही हाउस है जो कि, अ, संगमरमर से बना हुआ है, यह वही हाउस है। तो देखिए दिस इज द हाउस, ये वही हाउस है, डेफिनेट है, जिसे जो कि संगमरमर से बना है। तो which is made of marbles, which is made of marbles, जो कि मार्बल से बना हुआ है।
marble
तो विच ये क्या है आपका प्रोनाउन है।
pronoun
और ऐसे समझो जा का सेंस दे रहा है तो रिलेटिव प्रोनाउन है। क्लियर है। लेकिन अब इंटेरोगेटिव प्रोनाउन में ऐसे कोई भी, जैसे मान लो मैं कह दूं वो किसकी कार है, ऐसे एक एग्जांपल लिखूं, whose is that car, whose is that car, वो कार, इसका सेंस ये निकल रहा है वो कार किसकी है।
that car है।
तो हुज का यूज क्वेश्चंस के लिए यूज किया गया है, किसकी है, यानी कि नाउन या प्रोनाउन की होगी, किसी ना किसी की तो होगी।
Yes sir.
तो एक तरह से नाउन को फाइंड आउट करने के लिए नाउन की जगह पर यूज हुआ है। और वैसे भी एक चीज यार ये समझ लो, जब है ना प्रोनाउन का यूज अकेले हो, अरे क्वेश्चन वर्ड का यूज इस तरह से अकेले हो, उसके बाद में कुछ हो ना, ऐसे मत हुज कार ना हो, है ना, जैसे हुज is that car, तो यहाँ पर हुज काम कर रहा है प्रोनाउन की तरह। कौन से प्रोनाउन की तरह?
Interrogative pronoun.
Interrogative pronoun. लेकिन अगर इसी को मैं लिख दूँ whose car, whose car is that, वह किसकी कार है। अब यहाँ पर हुज कार, अब यहाँ पर हुज एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव, क्योंकि किसकी कार या नाउन है, नाउन के पहले है ना, तो एडजेक्टिव। तो इस तरह से अंतर होता है। बाकी इसमें अभी बहुत लोचा है। बहुत लोचा का मतलब ये होता है कि जैसे हु का यूज किया जाता है, हु का यूज किया जाता है पर्सन के लिए, मतलब हु का यूज जो के सेंस में होता है, है ना, हु का यूज जो के सेंस में होता है लिविंग थिंग्स के लिए।
Joke.
किसके लिए?
Living things.
लिविंग थिंग्स के लिए। लिविंग थिंग्स के लिए, यानी कि एक ह्यूमन के केस में, लिविंग थिंग्स में भी ह्यूमन के केस में। जबकि विच का यूज किया जाता है एक तो नॉन लिविंग के लिए और दूसरा नंबर एनिमल्स के लिए, नॉन लिविंग्स और प्लस एनिमल्स के लिए, एनिमल्स के केस में इसका भी मतलब जो का सेंस निकलेगा।
Yes. Animals.
जब दोनों में कंफ्यूजन हो जाए, समझ में ना आए, तब डेट लगा दो, यानी कि डेट का यूज सबके लिए किया जाएगा जो के सेंस में, चाहे लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग है, डेट लगा दोगे तो चल जाएगा दोनों। तो इसमें, अ, काफी ज्यादा लोचा है, मतलब इसीलिए तो भाई ये रिलेटिव प्रोनाउन बहुत ज्यादा ब्रॉड है, एक एक यहाँ समझना पड़ता है हर चीज, है ना। लेकिन अभी इतना समझो, डैड जो है दोनों के लिए, जैसे अभी यहाँ पर क्या हुआ था, this is the house which is, यहाँ पर हु क्यों नहीं लगाया गया भाई, यह वही घर है जो कि संगमरमर से बना है, तो जो के लिए हु का यूज करना किया जाना चाहिए, लेकिन ये नॉन लिविंग की बात हो रही है तो विच लगा। लेकिन यहाँ देखो, यहाँ पर I know that person who has stolen my purse, यहाँ पर हु लगा चूंकि यहाँ पर्सन की बात हो रही है, ह्यूमन के केस में लिविंग थिंग्स की। अब जब कंफ्यूजन हो जाए तो आप यहाँ भी डेट लगा सकते हो, है ना, और यहाँ भी डेट लगा सकते हो विच के जगह, ठीक।
Yes sir.
तो ये तो है थोड़ा सा, आई होप आइडिया तो लग गया होगा, है ना, कि कैसे क्या होता है।
Yes sir.
बाकी इस पर जब ब्रॉड एक एक बताया जाएगा, अभी तो जैसे आपको डिफिनेशन वाइज बताया जा रहा है कि इंटेरोगेटिव प्रोनाउन क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है क्या है। अब जब शुरू किया जाएगा तो वहां पर हु, हु का यूज किसके केस में, हुम का यूज कब होगा, वाट का यूज कब होगा, पूरा बताया जाए। दो क्लियर है, ओके। देखिए एक्सक्लामेटरी प्रोनाउन है और एक्सक्लामेटरी प्रोनाउन में आपको समझना क्या है, तो ये देखो एक्सक्लामेटरी प्रोनाउन क्वेश्चन वर्ड होता है। अब ये क्या बात हुआ, एक्सक्लामेटरी प्रोनाउन क्वेश्चन वर्ड होता है। क्वेश्चन वर्ड में स्पेशली what and how, ये एक्सक्लामेटरी प्रोनाउन की तरह काम करता है। लेकिन जब व्हाट या हाउ का यूज एक्सक्लामेटरी सेंटेंस में हो तब एक्सक्लामेटरी प्रोनाउन वो कौन होता है, एक्सक्लामेटरी प्रोनाउन एक प्रकार का क्वेश्चन वर्ड होता है, क्वेश्चन वर्ड जिसे एक्सक्लामेटरी सेंटेंस में यूज किया जाता है, जिसे एक्सक्लामेटरी सेंटेंस में यूज करते हैं, वो होता है आपका एक्सक्लामेटरी प्रोनाउन होता है। ठीक है, इसमें जनरली दो ही होता है, what and how.
How.
जैसे मैं कहूं what you don't know Krishna, एक सरप्राइज का सेंस आ रहा है, what you don't know Krishna, you don't know Krishna. जैसे मैं ये कहना चाह रहा हूं, क्या क्या तुम कृष्णा को नहीं जानते हो, मतलब एक सरप्राइज का सेंस आ रहा है। जैसे कोई चीज, क्या तुम बापू को नहीं जानते हो, अरे मजबूरी का नाम बापू, गांधी मतलब पैसा, है ना, इस तरह से। तो what you don't know Krishna, मतलब क्या तुम कृष्णा को नहीं जानते हो, एक सरप्राइज।
Krishna.
तो यहां व्हाट का यूज किसके सेंस में हुआ है, क्वेश्चन वर्ड तो है, लेकिन व्हाट का यूज सरप्राइज के सेंस में हुआ। एक्सक्लामेटरी सेंटेंस कहने का मतलब ये हुआ कि एक सडन फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए, एक सरप्राइज के सेंस में, है ना, सरप्राइज के सेंस में, है ना, या जो है फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के सेंस में, और वो भी सडनली, फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के सेंस में, वो भी सडनली। ये एक्सक्लामेटरी सेंटेंस का मतलब शॉर्ट में मैंने बता दिया इस तरह से। जैसे मैं कहूं हाउ, ठीक, how How the lovely dog, how the lovely dog is, मान लो ऐसा लिख दिया है ना, मतलब कितना प्यारा कुत्ता है। तो अब यहाँ पर हाउ का यूज क्वेश्चन वर्ड भी देखो कितना निकल रहा है, लेकिन इस कितना को वो कितना वाला, आई मीन क्वेश्चन वर्ड का कितना वाला नहीं है।
पता नहीं।
कितना प्यारा कुत्ता है हम पूछ नहीं रहे हैं, हम तुमको बता रहे हैं भाई कितना प्यारा कुत्ता यार, हमारे गांव में आ जाए ना सारे कुत्ते मार के खा जाए इसको, इतना प्यारा कुत्ता है। अ, मतलब I mean मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जैसे कुछ कुत्ते होते हैं शहर में बाल वाल रहते हैं, वाकई में बड़े अच्छे लगते हैं। गांव के कुत्ते के हाथ में आ जाएं भाई, गांव के कुत्ते उसको चीर फाड़ डालेंगे, ऑपरेशन कर देंगे एकदम से, है कि नहीं? थोड़ा सा जीभ वहाँ छोटे छोटे बड़े क्यूट से। तो इस तरह से हाउ और व्हाट ये किसकी तरह यहाँ काम कर रहा है, एक्सक्लामेटरी प्रोनाउन की तरह काम कर रहा है। क्लियर है? इतना समझ में आया?